हेलो एवरीवन, स्वागत है पीडब्ल्यू OnlyIAS में। आज का चैप्टर नंबर 44 शुरू करने से पहले एक बार इस चीज को विजुअलाइज करते हैं। आंख बंद कीजिए, अपने ईश्वर का, अपने माता-पिता का ध्यान कीजिए और इस तस्वीर को एक बार जरा इमेजिन करो। वो जो आपने जो फोटो देखी होंगी कई सारे टॉपर्स की कि लाल बहुत बड़ा बोर्ड है, वहां पे गोल्डन लेटर्स में लिखा हुआ है UPSC बड़ा बड़ा, और वहां पे लोग खड़े होकर फोटो खिंचाते हैं इंटरव्यू में जाने से पहले या इंटरव्यू से आने के बाद, और वहां का वातावरण कैसा होता है। तो जब आप होपफुली पहुंचोगे अगले से अगले साल इस एग्जाम को, अपने मेंस को क्लियर करके, तो आप वहां पाओगे अलग-अलग तरह के कैरेक्टर्स। जो वहां बाहर लड़के बच्चे कैंडिडेट जो खड़े होते हैं, तो वो ऑलरेडी उनमें से कई तो मान ही चुके होते हैं कि हम कलेक्टर हैं। और इसके बाद जब वो अंदर पहुंचते हैं हॉल में, सबकी घिघी बन जाती है। कोई जा जो बाहर होशियारी कर रहा होता है, सब अंदर जाके एकदम एकदम भीगी बिल्ली बने होते हैं। मैं अंदर पहुंचा, सीआईएसएफ ने पहले डॉक्यूमेंट चेक किया, सब कुछ हुआ। फिर जब हम अंदर बैठे होते हैं, फोन है नहीं, बोरियत हो रही है, तो मैं आंख बंद करके बैठा हुआ था। फिर मैं उठा, मैंने कहा चलो म्यूजियम देखते हैं। फिर वहां के एक स्टाफ के मेंबर आए मेरे पास, वो बोले कि सर कॉफ़ी लेंगे? तो मैंने कहा सर I am good. तो बोले कि सर ले लीजिए, ज़रूरत पड़ेगी। मतलब वहाँ का स्टाफ भी जानता है कि कौन यहाँ पे बिगिनर है, कौन यहाँ पहली बार आया है, किसके नर्वस टिक्स हो रहे हैं, कौन घबरा रहा है, सारी चीज़ें। और पैनल तक पहुँचते पहुँचते तक आपकी आधी ज़्यादा घबराहट तो यही लोग बढ़ा भी देते हैं। तो ये सब होता है, ये सब आगे होगा और होपफुली आपके साथ जल्दी हो, मैं तो कहूँ। तो इस चैप्टर को शुरू करते हैं, बीच बीच में अपने इंटरव्यू किस्से सुनाते रहूंगा मैं, ठीक है। अब हमारे चैप्टर में सबसे पहले इस जब बॉडी का जिक्र हुआ तो हमें एक बार समझ में आई कि हाँ साहब, ये है एक इंडिपेंडेंट रिक्रूटिंग एजेंसी। क्या करेगी ये? ये रिक्रूट करती है सेंट्रल और स्टेट सर्विसेज में जाने वाले लोगों को, मेजर मेजर सेंट्रल सर्विसेज में जाने वाले। तो एक रिक्रूटिंग यानी भर्ती की, भर्ती की ये सारा आ, अपना सब देखती है कि कहाँ कहाँ भर्ती होनी है, कितनी भर्ती होनी है, जो भी है। इनके पास रिक्वायरमेंट आती है स्टेट से कि साहब हमें इस स्टेट में इतने ऑफिसर चाहिए, ये सब चाहिए, ये उस सर्विस के अकॉर्डिंग एग्जाम कंडक्ट कराती है। एक्टिव एग्जामिनेशन यहाँ आती है। जब आप वेबसाइट खोलते हो जहाँ पे बहुत बड़ा बड़ा, पहले तो बहुत सारी गैलरी होती है, फोटो वोटो लगे होते हैं, फिर हमारा एक एक्टिव एग्जामिनेशन हमारा ये दिख रहा है, सिविल सर्विसेज मेंस एग्जामिनेशन 2023 अभी हो चुका है, सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स एग्जामिनेशन ये हो के चुका है, पहले का है इसलिए नीचे आ गया है। ऐसे ऐसे एग्जाम ऊपर आते जा रहे हैं जो जो क्लोज बाय हैं। तो कई सारे एग्जाम कराती रहती है पूरे साल, ये संस्था बहुत बड़े बड़े एग्जाम कराती है। अब इस संस्था को पैदा किया है, it is born from this constitution itself, मतलब born and made by, born and made by the constitution.
made by the, मैं कॉन्स्टिट्यूशन पूरा वर्ड नहीं लिखूंगा, मैं कॉन्स्टिट्यू-, मैं कॉन्स्टी लिख दूंगा, ठीक है, समझ जाना। सो, अब कॉन्स्टिट्यूशन में जब हम पार्ट 16 देखते हैं, यहाँ पे 315 से लेकर 323 इन 9 आर्टिकल्स में हमारे UPSC के बारे में सारे प्रावधान पहले से लिख के रख दिए कि आज़ाद हो तब हो ठीक है, पर जो UPSC हो, जो हमारी सरकार में मेरिटोरियस स्टूडेंट्स लेके आए, मेरिटोरियस एस्पिरेंट्स कैंडिडेट्स लेके आए आप जैसे, तो ये लोग, ये संस्था कैसे काम करवा पाएगी, कैसे काम कर सकेगी, तो इस संस्था में कौन होंगे, उनका अपॉइंटमेंट कैसे होगा, उनको कैसे हटाया जाएगा, ये सारी चीज़ें। इसके अलावा इनकी इंडिपेंडेंस, इनकी स्वायत्तता, इनकी स्वाधीनता, इनके पास कितनी पावर है, क्या क्या काम है, वो सारे फंक्शन इनको यहाँ दे दिए गए। संविधान ने कहा कि भैया ये किसी सरकार, ये किसी आगे किसी पार्लियामेंट मत छोड़ो, ये हम पहले यहाँ देंगे, ये इंपॉर्टेंट है। और ये आया भी यहाँ से नहीं है, ये और पीछे से आया है, इसकी हिस्ट्री कोई यहीं संविधान से नहीं है। जब हिस्ट्री में जाओगे तब आप पाओगे कि 1757 बहुत इंपॉर्टेंट ईयर। क्यों था ये इंपॉर्टेंट ईयर ये वाला, खैर बताना मुझे। तो जब कंपनी की सर, उस समय हुकूमत थी हमारे यहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी, तब ये अपने यहाँ क्या करते थे, जो बड़े बड़े इनके अफसर होते थे, रॉबर्ट क्लाइव के नीचे जो उनके 3-4 अफसर हुए बड़े बड़े, ठीक है, होते रहे, तो उन ऑफिसर्स को हम बोलते थे कि ये आए हैं सीसीएस सर्विस के द्वारा, कोवेनेंटेड। कोवेनेंट का मतलब होता है, इसका मतलब होता है एग्रीमेंट कि इन्होंने जो अफसर यहां आया है पोस्टिंग पाके इंग्लैंड से, उस अफसर ने कंपनी से या कंपनी के कोर्ट से, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो होते हैं इनके कंपनी के, जो इनके अपने गवर्नर होते थे, इनसे उन्होंने एग्रीमेंट किया है कि साहब हम हैं ब्रिटेन के नोबिलिटी। कोई मान लो अफसर जो आने वाला है वो कह रहा है कि साहब मैं ब्रिटेन का बड़ा बड़े उद्योगपति, बड़े उद्यमी का बेटा हूँ, बेटी हूँ। अच्छा ठीक है, आप क्या करोगे कि हमको आप भेजिए इंडिया। आप क्या करोगे वहां जाके कि हम आपके यहाँ जाके वहाँ कलेक्टरगिरी करेंगे, हम वहाँ जाके आपके यहाँ कलेक्टर बन जाएंगे, तो हम आपके यहाँ आपको सारा जितना आपको टैक्स कलेक्शन चाहिए वो हम आपको करवाएंगे, हम आपके ऑफिसर हमको बनाओ आप। कंपनी ने कहा पहले बॉन्ड साइन करो, क्या पता तुम कल को इंडिया से मिल गए तो कंपनी से, कंपनी कहेगी कि क्या पता तुम कल को इंडियंस के इंडियंस की हेल्प करने लग गए तो नहीं, हम तो यहाँ पे ब्रिटेन जो यहाँ हम, हम जो ब्रिटेन ने हमको यहाँ भेजा है वो तो लूट के लिए भेजा है, और कल को तुम इंडियंस के साथ हो गए तो ये तो दिक्कत हो जाएगी। तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, हम एग्रीमेंट कर रहे हैं आपके साथ, अफसर तो बनाओ हमें। और ब्रिटेन के जो नोबिलिटी क्लास होती थी, जो रिच क्लास होती थी, रिच पीपल होते थे, वो लोग कहते थे हमारे बेटे बेटियों को भेजो ईस्ट इंडिया कंपनी में अफसर बना के, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी की जो ये वाली सर्विसेज होती थी ये बहुत ही मतलब प्रेस्टिजियस सर्विस होती थी। हर कोई चाहता था कि यहाँ पे आके कोई अपना हमारा बेटा, बड़ा बच्चा, कोई नाती पोता जाए और वहां अफसर बने बड़ा आदमी, ठीक है, ये बने। तो CCS members had to sign covenants with the company's board.
बोर्ड माने यहाँ पे वही जो बिल्कुल इनकी गवर्निंग बॉडी है सबसे बड़ी वाली, जैसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आज होते हैं कंपनियों के, तो उनके साथ ही सिग्नेचर करते थे कि हाँ सर हम आपके लिए सेवा देंगे, इंडिया ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ हम जब तक हमारा कॉन्ट्रैक्ट चालू है, कोवेनेंट हमारा चालू है, एग्रीमेंट हमारा चालू है, तब तक हम ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए हमारी वफादारी रहेगी। अब जब एग्रीमेंट खत्म हो जाएगा तब आप हमको कहीं और पोस्टिंग दे देना, कहीं और अपना जहां आप देना चाहो हमको, तो कीनिया दे दो, अफ्रीका दे दो, वेस्ट इंडीज दे दो, कहीं कुछ भी दे दो, ये ठीक है। फिर हम थोड़ा आगे बढ़े, जब 1853 का ये आया चार्टर एक्ट आया, याद आ गया चार्टर एक्ट 1853, वहां पे बात हुई कि साहब एक कोई बहुत बड़े शख्स को बुलाओ। अगले साल इस चार्टर एक्ट की बदौलत एक मैकाले कमेटी आ पाई। इस एक्ट ने कहा कि हाँ हम कुछ सर्विसेज के लिए बात करना चाह रहे हैं, पर उसके लिए किसी रिस्पॉन्सिबल पर्सन को लेके आओ। तो रिस्पॉन्सिबल पर्सन मिले इनको ये मैकॉले साहब, ये जो बोलते थे कि ब्रिटेन की एक लाइब्रेरी की एक शेल्फ पूरे ईस्टर्न वर्ल्ड की सारी किताबों से ज्यादा अच्छी है। मतलब ये कह रहे हैं कि जो ब्रिटेन की यानी वेस्ट की इंग्लिश की फिलोसफी की लिटरेचर की जो किताबें हैं उसकी तुम खाली एक शेल्फ देख लो लाइब्रेरी की, बस एक एक बिल्कुल जहां किताबें रखी हैं, एक बस पट्टी, उस पर कितनी किताबें आ जाएंगी, दस बारह जितनी भी, वो सारी की सारी ज्यादा अच्छी हैं सारे ईस्टर्न वर्ल्ड के स्क्रिप्चर्स से। ईस्टर्न वर्ल्ड के स्क्रिप्चर्स, ओरिएंटल सारा लिटरेचर ये मानते ही नहीं है, कहते हैं सब बेकार है, ये बढ़िया है। इंग्लैंड की या वेस्ट की जो जो नॉलेज है, यूरोप की जो नॉलेज है, फ्रांस की, उस समय की प्रशिया की, वो नॉलेज ज़्यादा अच्छी है, वो नॉलेज बड़ी है, वो नॉलेज ही सही है, बाकी सब ये बेकार है ईस्टर्न। ये थे मैकॉले कमेटी, तो इनको बनाया गया। खैर चलो ये आ तो गए। अब इन्होंने आके बोला कि ये जो आपका जो यहाँ वाला जो सिद्धांत था ना अग्रीमेंट वाला, जिसमें आप क्या करते थे कि आप कंपनी की पेट्रोनेज चेक करते थे कि कौन कंपनी का अच्छा पेट्रोन है। अब मान लो कोई कंपनी है, मेरे पापा उस कंपनी के कोई बहुत अच्छे पेट्रॉन है, उस कंपनी को बहुत अच्छा वो डोनेशन देते हैं, या उस कंपनी के बहुत ज़्यादा वो वो बहुत बड़े कंज्यूमर हैं, ठीक है, उस कंपनी का बहुत ज़्यादा सामान वो लेते हैं। तो अगर मेरे पापा बोले कि यार एक काम करो, आदित्य को तुम बना दो अपनी कंपनी का कोई डायरेक्टर, कोई वाइस प्रेसिडेंट, कोई अपना हेड बना दो, कंपनी बोलेगी हाँ ठीक है, आप इतना अच्छा हमारे बहुत अच्छे क्लाइंट हैं, सब कुछ हैं, आपके बेटे को बना दे रहे हैं। तो ये कंपनी के पेट्रॉन की भर्तियां हो रही थी अभी तक। इन्होंने कहा ये मत करो, अब से आप लाओ मेरिट बेस्ड सिस्टम। अब आएगा जो, अब राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, अब इन्होंने बोला कि मेरिट बेस पर जिसके पास नॉलेज होगी, जिसके पास एबिलिटी होगी, कैपेसिटी होगी गवर्न करने की, एडमिनिस्टर करने की, उसको आप बिठाओ अपने सिस्टम में। ये बोल के चले गए। फिर इसके बाद हम आगे चले, हमारे यहाँ तो क्रांति हो गई। क्रांति के बाद बोला जाने लगा कि भैया थोड़ा समय लो, अभी देखो हमने क्या क्या गड़बड़ियां करी हैं। फिर जब ब्रिटेन की डायरेक्ट हुकूमत आ गई, कंपनी को बोल दिया गया टाटा गुड बाय, हो गया तुम्हारा। अब इसके बाद जब कंपनी की सारी सर्विसेज बंद हो गई, कंपनी का आना जाना बंद हो गया इंडिया से, अब छोड़ दो कंपनी इंडिया को जाओ, अब इंडिया को चलाएगा डायरेक्ट ब्रिटेन का शासन, डायरेक्ट ब्रिटेन की सरकार। तब बोला गया कि भाई यहाँ जो बड़े अफसर होंगे ias, आईपीएस, ये सारे के सारे जितने भी हैं इनको हम बोलेंगे इंपीरियल सिविल सर्विसेज। इंपीरियल समझ रहे हो? इंपीरियल होता है साम्राज्यवाद, मतलब एम्पायर से, मतलब ब्रिटेन के अभी इंपीरियल सर्विसेज हैं। फिर इसका नाम बाद में इन्होंने आगे चल के नाम चेंज किया, इन्होंने बोला कि नहीं नहीं यार ज़्यादा हो जाएगा, इंडियंस को पसंद नहीं आएगा, इसको हम रखते हैं इंडियन सिविल सर्विसेज। लो ठीक है, बोल तो दिया, आगे कुछ करके तो दिखाओ इस पर। तो इन्होंने आगे उसके किया, क्या किया, ये एक एक्ट लेके आ गए। एक्ट में तो इन्होंने जो बोला वो किसी को हजम नहीं हुआ। फिर क्या हुआ, एक्ट में इन्होंने बोला कि ऐसा है इंडियंस तो मतलब इंडियंस को आप जोड़ना चाह रहे हो, उन्होंने कहा हाँ, तो इंडियंस को एग्जाम देने का फिर मौका दो। अब कैसे दो, लूप होल देखो, हर्डल्स देखो इंडियंस के लिए। लंदन में एग्जाम होगा, जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो तेईस से घटा के उन्नीस कर दी गई। नाइनटीन की एज लिमिट है, नाइनटीन के ऊपर अगर आप गए तो आप एग्जाम लिख भी नहीं पाओगे। सोचो आप कॉलेज में अभी गए भी नहीं हो और आपकी एज लिमिट खत्म हो गई ias बनने की। ये उस समय का सिद्धांत था इनका। और साथ ही जब आप एग्जाम दे रहे हो, आपके एग्जाम के अभी के सिलेबस में क्या है, एक इंग्लिश लैंग्वेज और एक अपनी वर्नैकुलर मदर टंग। यहां देखो ग्रीक और लैटिन, मतलब ये कहां से सेंस बनाता है कि एक इंडिया में पोस्टिंग पाने वाले अफसर को ये लैंग्वेज आनी चाहिए। इंडिया के कौन से इतिहास में हमने ग्रीक या लैटिन बोली है? कभी नहीं बोली हमने। और आपको इंडिया को रूल करवाना है और यहाँ इंडिया के एग्जाम, इंडिया की भर्ती के लिए, इंडिया के ऑफिसर्स की भर्ती के लिए ग्रीक और लैटिन का आ, पूरा सिलेबस जोड़ दिया गया है। जो पढ़ पाए वो कर ले। फिर इसके बाद भी किसने क्लियर किया था? एक इंडियन ने क्लियर किया था, पहले इंडियन ने। दो साल दो साल के अंदर इन्होंने एग्जाम क्लियर कर दिया था, एक हमारे सबसे सबसे पहले आईसीएस ने, उनका नाम बताइएगा कौन है वो। फिर और, और आगे चले हम, हमने कहा आगे बताओ। फिर आए sir Charles Aitchison. Sir Charles Aitchison को हम बोलते हैं father of Indian civil services. ये इन्होंने पहली बार बोला कि भाई सीरियस हो जाओ, इंडियंस अब नाराज हो जाएंगे, इंडियंस अब रुकेंगे नहीं। वो देखेंगे कि जो ब्रिटेन के जो अफसर आते हैं वो तो शाही जिंदगी जी रहे हैं, वो तो बढ़िया उनका बंगला है, कलेक्टर भवन उनका बहुत तगड़ा है, ये है वो है, और बाकी जो इंडियन जो छोटी मोटी सर्विसेज में है उनकी कोई वैल्यू नहीं है। तो इंडियंस इस बात से नाराज होंगे, विरोध करेंगे और सड़कों पर उतर आएंगे, कैसे झेलोगे? तो इन्होंने कहा कि भाई हम एक कमीशन बना रहा हूँ मैं अपने नाम से, एचिसन कमीशन बना, और इस कमीशन ने रिकमेंड किया कि भाई इंडियंस को लो अपने पब्लिक सर्विसेज में, वरना नहीं टिका पाओगे यहाँ पे अपना साम्राज्य, चले जाओगे, छोड़ जाओगे। ठीक है, आर्लिंगटन कमीशन आया उसके बाद, अभी गांधी जी की एंट्री नहीं हुई है, अभी होगी, ठीक है। तो तब तक लेकिन बात समझनी शुरू हो गई थी कि यार बंगाल पार्टीशन भी कर दिया हमने, सब कुछ कर दिया हमने, रॉलेट एक्ट भी लग गया, इधर उधर की सब हमने जो हरकतें करनी थी हमने कर ली। इंडियंस हो रहे हैं नाराज क्योंकि इंडियंस प्रशासन में आ नहीं पा रहे हैं। तो हमने बोला कि हाँ ला रहे हैं, ला रहे हैं। पच्चीस परसेंट जो जितनी हमारी पोस्ट थी उसमें से पच्चीस परसेंट को हम इंडियंस के लिए रख रहे हैं। मतलब अगर ब्रिटिश प्रोविंसेस जितनी भी है देश भर में, पूरे इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश मिला दो उस पूरे एरिया को, तो इस पूरे एरिया में जितने भी मान लो अफसर होंगे, मान लेते हैं सौ अफसर, तो उसमें से पच्चीस अफसर तो इंडियन होने ही चाहिए, ये बोला गया। ठीक है, अब इन इंडियंस का रिक्रूटमेंट होगा। Recruitment to higher post should be done partly in India and partly in England.
दोनों जगह अब एग्जाम करवा लो, क्योंकि अब जो मतलब अब सोच के देखो, जो इंडियन को अगर आईसीएस बनना भी है, भले ही उसके पास एबिलिटी हो, कैपेसिटी हो, सब कुछ हो कि भाई हाँ मैं पढ़ा लिखा भी हूँ, मैंने ग्रेजुएशन भी कर ली, मुझे ग्रीक भी आ गई, लैटिन भी आ गई, एग्जाम कहाँ हो रहा है? लंदन में, पाँच हज़ार किलोमीटर दूर बैठे हैं, जा ही नहीं पा रहे, क्या करें, नहीं वो मना कर रहे हैं, नहीं जाने दे रहे हैं, घर वाले नहीं जाने दे रहे हैं, नहीं तो ब्रिटेन नहीं जाने दे रहा है, कुछ भी हो सकता है रीज़न। तो इंडिया में भी करवाओ अब एग्जाम और इंग्लैंड में भी करवाओ, दोनों जगह, ठीक है। फिर 1922 आ चुका है। अब इस समय गांधी जी है कहाँ पे, आइडिया है कुछ 1922? ठीक है। अब 1922 में बोला गया कि साहब देखो अब एक अपने यहाँ पे आईसीएस एग्जाम होगा, इंडिया में लेना पड़ेगा, इंडिया के लोग उसमें भर्ती होंगे, ठीक है। ICS exam was held in India, Public Service Commission of India का नाम घोषित कर दिया गया कि एक Public Service Commission of India हम बना रहे हैं, ला रहे हैं, ले लो हम, और, और बताओ क्या चाहिए। ये कौन से एक्ट की वजह से आया था, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड या मिंटो मोर्ली? कंफ्यूजन तो नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे फर्स्ट अक्टूबर को 1926 को पहली बार घोषणा हुई, हाँ साहब ला रहे हैं, पब्लिक सर्विस कमीशन आ गया। पहले इसके चेयरमैन बन गए सर रॉस बार्कर, ठीक है साहब, बहुत बढ़िया। हम 1935 जीओआई एक्ट इनसे बनवा लाए ब्रिटेन से। ब्रिटेन ने कहा दे दिया, जो चाहिए सब दे रहे हैं, अभी ले लो, रुके रहो जरा, उधर हम वर्ल्ड वॉर भी संभालने संभालने वाले हैं, अभी तो बहुत कुछ होने वाला है। हमने कहा पहले तुम दो यहाँ पे, तब आगे हम बात करेंगे, ठीक है। इस एक्ट में पहली बार जिक्र हुआ कि एक फेडरल पीएससी, प्रोविंशियल पीएससी और एक जॉइंट पीएससी की घोषणा होनी चाहिए। क्या होगा ये, यहाँ पे आएंगे हमारे पब्लिक सर्विस कमीशन जो देश के लिए भी हों, स्टेट्स के लिए भी हों, स्टेट्स माने उस समय प्रांत, प्रोविंस ये वाले, या फिर जॉइंट हो। जॉइंट यानी कि जो दो से ज्यादा प्रोविंसेस के लिए कोई एक कमीशन अगर आ जाए तो, तो आ जाए तो आए आए, नहीं आए नहीं आए, ठीक है, घोषणा हमने करवा ली। अब आज UPSC आ चुका है, अब UPSC में क्या है वो पढ़ते हैं, ठीक है। UPSC में कुछ मेंबर्स ही होंगे, मेंबर्स के ऊपर एक चेयरमैन होंगे, ठीक है, यही है। तो राष्ट्रपति जी अपॉइंट करते हैं चेयरमैन का भी और बाकी मेंबर्स का भी, जिनका की स्ट्रेंथ कभी फिक्स नहीं होती है, चेंज होती रहती है। और ये जो स्ट्रेंथ है it is left at the discretion of the president. यहां पे राष्ट्रपति का मतलब है, मतलब गवर्नमेंट। गवर्नमेंट बता दे कि साहब इस बार UPSC को अभी जो 9 से 10 बाकी मेंबर चाहिए होते हैं, अब हम करते हैं इसको 12 से 13, क्योंकि सर्विसेज बढ़ रही हैं, लोग और ज़्यादा बढ़ रहे हैं, स्टेट्स ज़्यादा अब इनकी वैकेंसी आने वाली है, जो भी आने वाली है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल हमारे करंट के चेयरमैन ये हैं। तो इन सर का आप मुझे पहले तो नाम बताइए, ये कौन है? ये हमारे इस समय के चेयरमैन हैं UPSC के एज ऑफ टुडे, जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। तो UPSC के चेयरमैन और बाकी मेंबर्स, इनका अपॉइंटमेंट कौन करते हैं? राष्ट्रपति जी। क्या किसी, क्या इन मेंबर्स का अपॉइंटमेंट इनके कहने पे होता है? नहीं, ऐसा नहीं है। तो ऐसा होता है कि UPSC के चेयरमैन या मेंबर्स का अपॉइंटमेंट जब होना होता है, करती है सरकार खुद।
सरकार की अपनी सर्च कम सिलेक्शन कमेटी होती है, सब कुछ होती है, काफ़ी ज़्यादा उसमें स्क्रूटनी होती है, कौन से अफसर एकदम स्पॉटलेस करियर वाले हैं, कौन से अफसर जो हैं जो जिनका बहुत ज़्यादा टैलेंट है इसमें रिक्रूटिंग में या मैनेजमेंट ऑफ एग्जाम्स में, देखते हैं उनको, ढूंढते हैं उनको, फिर उनकी पोस्टिंग यहाँ दी जाती है। ठीक है, तो अब कौन होंगे वो अफसर? तो संविधान ने कहा भैया हम नहीं जानते, हम इतना जानते हैं कि जो अफसर हो, जितने भी हों ये मेंबर्स हों, उनमें से आधे, half of the members of the commission should be such persons who have held office under at least ten for at least ten years under GOI और जीओएस, के भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अंडर वो कम से कम दस साल की उन्होंने अपनी सेवा दी हो। हम इतना तो मान लें कि हाँ वो कोई अफसर हो कि कहीं भी उनकी पोस्टिंग हो रखी हो, कम से कम दस साल का उनके पास एक्सपीरियंस हो, ठीक है, वो अफसर बनने योग्य है। अब उसमें से कौन बेस्ट है कौन नहीं है वो आगे सरकार जाने, राष्ट्रपति जाने, ठीक है, ये बता दिया गया। अब इसके बाद हमने बोला कि सर ये तो बताओ कब तक ये रहेंगे अपने ऑफिस में, पैंसठ की उम्र तक या छह साल तक, जो पहले हो, टर्म ऑफ सिक्स इयर्स और until they attain the age of sixty five years, जो पहले पड़ जाए। ठीक है, इसके पहले भी ये अपना ऑफिस छोड़ सकते हैं या फिर ये हटाए जा सकते हैं, रिमूवल इनका हो सकता है। रिमूवल अभी आगे देखते हैं कैसे होता है, रिमूवल होना इतना आसान चीज नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पे राष्ट्रपति अपॉइंट करते हैं कभी ऐसे किसी मेंबर को कि आप चेयरमैन बन के इस समय काम कर लो, क्योंकि हमारे पास या तो चेयरमैन का ऑफिस वेकेंट हो गया है या चेयरमैन साहब अपनी ड्यूटी निभा नहीं पा रहे, किसी वजह से बीमार हैं, कोई अभी बाहर गए हुए हैं, कुछ और जगह अपनी ट्रेनिंग देने गए हैं, सेमिनार लेक्चर देने गए हैं, जो भी करने गए हैं, अभी इस समय अपनी ड्यूटी निभा नहीं पा रहे अपने ऑफिस की, इसलिए अभी आप एक एक्टिंग चेयरमैन बन जाओ, कोई और मेंबर जो बाकी नौ से दस लोग हैं। ठीक है, अब ये जो एक्टिंग चेयरमैन हैं ये तब तक फंक्शन करेंगे जब तक एक नया कोई चेयरमैन ना आ जाए, जो कुर्सी खाली है उस कुर्सी पे कोई नए चेयरमैन आ जाए, तब तक ये अपना फंक्शन करते रहेंगे, या फिर ये चेयरमैन वापस रिज्यूम कर ले अपनी ड्यूटी दोबारा आके। ठीक है, फंक्शन टिल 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 कब तक? टिल जब तक ये अपनी इनकी कुर्सी भर जाए या फिर अपनी वो अपनी अब अब अपनी जॉब पे वापस आ जाए। ठीक है, ये हो गए हमारे UPSC के मेंबर्स को लाना। अब इनको हटाना है। ठीक है, जब इनको हटाना पड़ेगा कौन करेंगे? जो अपॉइंट किया है वो हटाएगा। राष्ट्रपति जी ही केवल can remove the chairman और any other member of UPSC from the office under the following conditions. क्या है सर्कमस्टांस? या तो उनके ऊपर ये आरोप लग गया हो कि साहब, आरोप क्या मतलब फैसला आ गया हो कि ये जो प्राणी है, ये जो शख्स है, जो मेंबर है या चेयरमैन है, ये इंसॉल्वेंट हो गए हैं, ये बैंकरप्ट हो गए हैं। अब ये क्वेश्चन लोगों का आना चाहिए कि सर ये बैंक्रप्सी का क्या लेना देना है जॉब से? अगर आपको इसका आंसर पता है तो मुझे जरा आंसर बताना, नहीं पता है तो मैं नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा जब हम एसपीएससी पढ़ेंगे। ठीक है, इंसॉल्वेंसी या तो उनकी घोषित हो गई हो कि साहब ये जो अब ये जो अब जो पर्सन है ये अब इंसॉल्वेंट हो गए, बैंकरप्ट हो गए, अब ये जॉब लायक नहीं है। ठीक है, दूसरा ये कोई ऐसे किसी काम में लिप्त पाए गए अपने ऑफिस के टर्म के दौरान कि ये कहीं और भी एम्प्लॉयमेंट है इनका, कहीं जाके नौकरी कर रहे, दूसरी भी नौकरी, मतलब मेंबर तो है चेयरमैन के साथ ही किसी आईओसीएल के प्रेसिडेंट भी हैं, लो ये दूसरी नौकरी निकल आई इनकी, पता ही नहीं था अब तक, ये नहीं हो सकते, ये तब रिमूव किया जा सकते हैं। तीसरा, अगर if he is in the opinion of the president unfit to continue office by reason of infirmity of mind और बॉडी, या तो उनका uh, दिमाग या उनकी बॉडी उनके साथ ना रहे, या तो वो अनसाउंड माइंड के डिक्लेयर हो जाएं, या ये डिक्लेयर हो जाए कि सर ये अब एक्चुअली फंक्शन नहीं कर सकते हैं क्योंकि इनको बॉडीली इंजरी ऐसी हो गई है, जो भी है। एक और चीज़, president can also remove the chairman या member of UPSC for misbehaviour. Misbehaviour का जिक्र है, मिसबिहेवियर के बारे में आगे बहुत ज़्यादा उन्होंने डिटेल में नहीं बताया है, पर मिसबिहेवियर वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। अब ऐसे में क्या होगा, जब मिसबिहेवियर का जिक्र होगा तब क्या होगा, राष्ट्रपति जी सुप्रीम कोर्ट को बोलेंगे कि हम आपको रेफर करते हैं, प्लीज़ इस पर इंक्वायरी कीजिए कि ऐसा हमें लग रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है, या ऐसे साक्ष्य आ रहे हैं सामने जो ये जो ये अंदेशा दिखा रहे हैं कि कोई मेंबर या चेयरमैन जो है वो मिसबिहेव कर रहा है, मिसबिहेवियर हो रहा है। मिसबिहेवियर के अभी आगे एक दो तीन ग्राउंड्स हैं। फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट इस पर इंक्वायरी करेगी, तहकीकात करेगी, कोई जज के अंडर कमेटी बिठा के कमीशन बना के, फिर वो जज साहब का कमेटी या कमीशन ये अपना कुछ एडवाइस देगा, तो फिर सुप्रीम कोर्ट ये जब इंक्वायरी पूरी कर लेगा, सुप्रीम कोर्ट फिर एडवाइस देगा राष्ट्रपति जी को टू रिमूव और not to remove, हटाएं या ना हटाएं। यहाँ पे जो इन्होंने advice the, that advice is binding, खत्म, तो दे दी तो दे दी, अब तो माननी पड़ेगी सरकार को, माननी पड़ेगी, सुप्रीम कोर्ट ने दी है, पूछी क्यों थी अगर नहीं माननी थी तो। तो अब अगर सुप्रीम कोर्ट को अगर इंक्वायरी के बाद पता चला कि हाँ सर मिसबिहेवियर प्रूव होता है, मिसबिहेवियर है, then that means ये अगर एडवाइस देते हैं कि इनको रिमूव कीजिए, then राष्ट्रपति जी, सरकार has to remove that person, chairman या मेंबर जो भी है ये, ठीक है। अब ये जो मिसबिहेवियर वर्ड है इसके ऊपर थोड़ा सा जिक्र है, क्या है, संविधान ने बोला है that chairman या any other member of UPSC is deemed to be guilty of misbehaviour. जब गिल्ट ऑब्टेन हो जाए, ये याद रखना, मिसबिहेवियर होता मिसबिहेवियर होता है एक तो चीज, ठीक है, मिसबिहेवियर है, दूसरा ये सिद्ध हो जाए, ये गिल्ट ऑब्टेन हो जाए कि हाँ सर मिसबिहेवियर हुआ था, हमने प्रूफ भी कर दिया है, प्रूफ है इनके अगेंस्ट, ठीक है, तो ये पॉइंट हो गया कि अगर कोई चेयरमैन या कोई और मेंबर अगर गिल्टी है मिसबिहेवियर का, तो वो कब गिल्टी है, वो तब है when he is concerned or interested in any contract or agreement made by the government of India और कोई और गवर्नमेंट ऑफ स्टेट। कि सरकार कोई कॉन्ट्रैक्ट दे रही है, सरकार कोई बात कर रही है, कोई बिजनेस कर रही है, डीलिंग कर रही है, इधर ये चेयरमैन या मेंबर साहब जो है इंटरेस्टेड हो गए कि देखें क्या चल रहा है यहाँ पर, थोड़ा सा इसमें कुछ हम हेर फेर कर सकते हैं कि नहीं। That is misbehaviour. That means कि आप अपने ऑफिस के साथ जस्टिस नहीं कर रहे, that means कि आप ट्रांसपेरेंट तो हो ही नहीं सकते। अगर आप ट्रांसपेरेंट होते तो आप ये काम ना करते। तो ट्रांसपेरेंसी को बरकरार रखने के लिए अपने ऑफिस की इंटेग्रिटी को संभाल के रखने के लिए कि कभी अपने ऑफिस की इंटेग्रिटी पे आंच ना आ जाए, कि सर कभी ऐसा ना हो जाए कोई आदमी ये क्वेश्चन उठा दे कि क्या यूपीएससी पे भी अब अब क्या आंच लगेगी, यूपीएससी पे भी अब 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 संदेह होने लगेगा, ये ना हो जाए। या फिर पार्टिसिपेट कर लें किसी भी तरीके से प्रॉफिट ऑफ सच कॉन्ट्रैक्ट और एग्रीमेंट इन एनी बेनिफिट। पता ही चल गया कि हाँ सर इन्होंने पहले तो इंटरेस्ट भी दिखाया था उस कॉन्ट्रैक्ट में, उस किसी उस किसी बिजनेस डीलिंग में, उसके अलावा उन्होंने पार्टिसिपेट किया in any way in the profit of such contract, profit ही का डाले तो वहां से कमाई ही हो गई। तो ये एक बहुत बड़ा ग्राउंड है। दिस मीन्स मिसबिहेवियर प्रूव हो रहा है, this means he he is recommended कि अब इनको हटाया जाए। ठीक है, ये हो सकता है। हम आगे चले, हमने कहा ये बताओ जब इतना कुछ करवा ही रहे हो, यूपीएससी को पहले काम दिखाओ कि आपके पास काम है और आपके पास काम की इंडिपेंडेंस है। तो संविधान ने ही ये इंश्योर किया है कि आप काम तो करते चलना ठीक है, पर पहले आप काम कर पाओ, इसलिए हम आपको दे रहे हैं आपकी इंडिपेंडेंस, आपकी स्वायत्तता। कैसे दे रहे हैं? हम आपको एश्योर करते हैं कि आपके चेयरमैन या आपके जो मेंबर्स हैं, दे उनका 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 जो टेन्योर है, उस टेन्योर की सिक्योरिटी है। टेन्योर जब जब तक आपका ऑफिस चल रहा है तब तक आप हो, और जब तक आप ऑफिस में हो तब तक आपके सर्विस की कंडीशंस आपके डिसएडवांटेज की तरफ नहीं हो सकती। ये क्या मतलब हुआ? पहली बात तो ये कि आप ऑफिस से तब रिमूव होगे जब प्रूव हो जाए in the manner and on the grounds, उसी तरीके से और उन्हीं वजहों से जो संविधान में मेंशन है ऑलरेडी। संविधान ने कहा है मैंने बनाया है, मैं बताऊंगा, ठीक है। और रिमूव कौन कर रहा है? ओनली द प्रेसिडेंट, जिसने अपॉइंट किया है वही रिमूव करेगा। जो इनकी सर्विस कंडीशंस हैं, जितना बड़ा इनका ऑफिस है, जहां पे इनका कार्यकाल है, जहां पे इनका सब कुछ है, तो ये जो इनकी कंडीशंस हैं, दे भले ही पार, ये भले ही सरकार डिटरमाइन करती है कि इनको कितने आ, इत, आ, कितनी गाड़ियों का काफिला जाएगा, कितनी इनको सुख सुविधा चाहिए, कितना इनका ऑफिस का खर्चा है, कितना एक्सपेंसेस है, सब कुछ है, वो भले ही सरकार वो अपना ये ढूंढेगी, बताएगी हम सब इतना दे इतना दे सकते हैं, but they can not be varied to his disadvantage. आप उनको ऐसा नहीं कर सकते कि यूपीएससी ने इस बार जो भर्ती जो करवाई थी तो जो अफसर आए थे वो मेरिटोरियस नहीं थे, तो इसलिए एक काम करो यूपीएससी के सारे दस्तावेज खींच लाओ, इनको अब पेपर नहीं मिला करेगा। ऐसा नहीं होगा, पेपर इनको जाएगा, A four sheets A four sheets की रीम तो जाएगी ही जाएगी ना ऑफिस में, तो काम होगा ही होगा। तो they can not be varied to their disadvantage, साफ बात है। फिर हम बोलेंगे कि इनका जितना इनका खर्चा है इनके ऑफिस का, स्टाफ का, सैलरी का, मेंबर्स का, फर्नीचर, डेस्क, सारी चीजें, लाइटिंग, बल्ब, बिजली का खर्चा, सब का सब ये चार्ज होता है on the CFI, consolidated fund of India, संचित राजकोष, अपना पूरा देश का खजाना, वहां उस पर चार्ज होता है। या इसका मतलब है कि अगर देश के खजाने पर डायरेक्ट इनका बिल फट रहा है तो that bill is not subject to vote.
पार्लियामेंट चाहे डिस्कशन कर ले, उस पर डिस्कशन कर सकते हो, उससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। आप वोट नहीं कर सकते कि साहब देंगे कि नहीं देंगे, ये फैसला नहीं ले सकती पार्लियामेंट इस पर। जब सीएफआई पे अगर कोई बिल अगर चार्ज हो गया, और कौन और कौन संस्था हमने इससे पीछे पढ़ी है इस चैप्टर से पहले जिसका कि एक्सपेंसेस चार्ज होते हैं ऑन द सीएफआई, बताना जरा यहीं पे। नाउ ये जो चेयरमैन होते हैं, he is not eligible for further employment in the government of India और अ स्टेट। इनका ये इंडिपेंडेंस के लिए ही ये प्रोविजन है। क्या मतलब हुआ इसका कि जो चेयरमैन है यूपीएससी के, आप हेड हो, यूपीएससी के चेयरपर्सन हो आप, चेयरमैन या चेयरवुमन जो भी, तो अब ये चेयरपर्सन को दोबारा से अगर नियुक्ति मिल रही होती किसी सरकार में, स्टेट की या इंडिया की, कोई और स्टेट में कहीं भी इनकी आ, इनकी पोस्टिंग हो जाए, तब इसका मतलब है कि इन्होंने उस दौरान जो काम किया होता वो काम क्या इन्होंने ईमानदारी से किया होता, क्योंकि इन्हें अगर दोबारा से पोस्टिंग चाहिए हो मान लो कहीं, तो फिर ये तो ईमानदारी से करेंगे ना करें इस पर तो क्वेश्चन उठ जाएगा। इसलिए हमने बोला कि you are not eligible for further employment, this is your peak, आप यहाँ एकदम हेड पे आ चुके हो, ठीक है। यहाँ पे जो बाकी मेंबर होते हैं, जो बाकी बचे कुछ मेंबर हैं नौ से दस, these member are eligible for appointment as the chairman of UPSC या फिर एसपीएससी के, but not for any other employment in the government of India. अभी आप एक स्टेप और ऊपर आ सकते हो, कहां? चेयरमैन बन जाओ, बस यही और, ठीक है। इसके अलावा they are not eligible for reappointment to that office, not eligible for second term. ऐसा नहीं कि आपके छह साल पूरे हो गए पर नहीं हुआ, छह साल के बाद आपने बोला आ, अच्छा लग रहा था यहाँ, अच्छे इंटरव्यू होते थे, अच्छे लड़के आते थे, आदित्य सर भी आए, सब कुछ आए, उन उनसे हमने खूब सवाल पूछे, मजा आता था इंटरव्यू में, लेकिन क्या हुआ कि हमें तो कार्यकाल खत्म हो गया, हमें दोबारा आना है। ऐसा नहीं होना है, हो गया आपका कार्यकाल, आपको दिया था, आपने पूरा निभाया अच्छे से, बहुत अच्छा किया, थैंक यू वेरी मच. अब या तो आप चेयरमैन बन जाओ अगर बन पा रहे हो तो, अगर सर्च कम सिलेक्शन कमेटी आपको आपका नाम दे दे, नहीं तो फिर देखते हैं फिर आगे क्या करना है, ठीक है, ये होगा। हम आगे चले, हमने कहा सर काम बताओ उनके, सबसे बड़ा काम जो हर साल ही हो रहा है और जाने कितने दिन हो रहा है, देख रहे हो, ये लो, ये रहा, कहाँ गया, सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स एग्जामिनेशन 2024 का कैलेंडर इन्होंने निकाल के रिलीज कर दिया है। इन्होंने बोल दिया है कि हम 2024 में कौन सा एग्जाम कब लेंगे। आ गई डेट, क्या डेट है, 26 मई 2024, ठीक है। काउंट डाउन शुरू कर दिया उन्होंने पहले ही। सबसे ज़्यादा ईमानदार बॉडी, सबसे ज़्यादा पारदर्शी तो नहीं, बट सबसे ज़्यादा टाइमली पंक्चुअल बॉडी। कभी एग्जाम डिले नहीं होता, कभी एग्जाम कैंसिल नहीं होता, कभी एग्जाम पे किसी एग्जाम पे कभी ये आंच नहीं आती कि ये पेपर लीक हो गया है, कभी ऐसी आपने बात नहीं सुनी होगी इस कमीशन की, क्योंकि ये कमीशन ईमानदारी से, इंटेग्रिटी से, सबसे ज़्यादा भरोसे के साथ एग्जाम कंडक्ट करवाता है। भरोसा है इस पर, ये कमीशन है जो ईमानदारी से काम कर रहा है। किसी और स्टेट कमीशन, आप कितने अखबारों में सुनते हो कि सुप्रीम कोर्ट ने इनके जो जो इनका पूरा रिक्रूटमेंट, पूरा इनका कैंपेन था, सब कुछ रद्द कर दिया। क्यों? क्योंकि पेपर लीक हो गया था। ये सब नहीं होता, यहाँ नहीं हो सकता। Conducts examination for appointments to the all India services, central services and public services of the centrally administered territories. ठीक है, ये देश की जो ऑल इंडिया सर्विस होती हैं।
ऑल इंडिया सर्विस कितनी होती है? मेरे ख्याल से बहुत रेयर होती है। कितनी है टोटल जितनी भी है। उसके अलावा जो बाकी सेंट्रल सर्विसेज होती हैं उसके लिए ये भर्ती लेते हैं, उसके लिए एग्जाम कंडक्ट करवाते हैं, और साथ ही जो सेंट्रली एडमिनिस्ट्रेड टेरिटरीज हैं वहां पर करवाते हैं। अच्छा ठीक है, ये और काम क्या करते हैं, ये जो बाकी राज्य होते हैं ये असिस्ट करते हैं, उनकी हेल्प करते हैं अगर राज्य चाहे तो, if requested by two or more states to do so in framing, बनाने में और ऑपरेट करवाने में वो वाली सारी स्कीम्स फॉर जॉइंट रिक्रूटमेंट। अगर हरियाणा पंजाब है, दोनों कहते हैं कि सर ऐसा है, हम यूपीएससी से पूछ लेते हैं कैसे एग्जाम होता है, कैसे एग्जाम कंडक्ट करवाना है और कब कब कौन सी कौन सी डेट्स में करवाना है, या एग्जाम का लेवल कैसा होना चाहिए, एग्जाम में कोई अगर दिक्कत आ रही है तो उसका फिर रेजोल्यूशन कहाँ जाएगा, ये सारी चीज़ें अगर स्टेट्स जानना चाहें तो यूपीएससी उनकी हेल्प करेगा। क्या हाँ सर बताओ, लाओ हम कर दे रहे हैं, हमारे पूरा पैटर्न हमारा रेडी है, ले लो, बहुत बहुत अच्छा पैटर्न है। Now it serves all or any of the needs of a state on the request of the state governor and with the approval of the president of India. कि स्टेट की जो जो रिक्वायरमेंट है ये बनाएंगे, ये अपनी पूरी कर देंगे, लाओ बताओ क्या करवाना है सॉल्व, हम बता देते हैं। यूपीएससी से बड़ी संस्था कौन है जो सब कुछ ही ऑल नोइंग बॉडी है। ठीक है, एनी क्लेम फॉर रीइंबर्समेंट, ये इनके कंसल्टेशन का पार्ट है। So it is actually consultation. अगले पेज पे हम पढ़ेंगे कंसल्टेशन भी क्या होता है। तो कंसल्टेशन माने क्या, सरकार इनसे कंसल्ट करेगी, क्यों करेगी, कब करेगी, बहुत से मौकों पर करेगी। तो कंसल्टेशन अभी आगे देखते हैं। इनसे कंसल्ट करती है स्टेट के, अपनी अपनी जो जो हमारे देश की जो हमारी सरकार है, कंसल्ट करती है उन सारे मैटर्स पे जो रिलेट करते हैं to the methods of recruitment to civil services and for civil post. सही बात है। यूनियन गवर्नमेंट इनसे पूछती है कि सर हमारा एग्जाम होना है, हमें भर्तियां चाहिए और इस भर्तियों के बाद हमें रिकमेंड कर दो, हमें कुछ ऐसे छः सात सौ मेरिटोरियस स्टूडेंट्स और बता दो हमें कैसे उनको कहाँ कहाँ फिर क्या करवाना है। यूपीएससी कहती है ठीक है एग्जाम हो जाए, हम बता रहे हैं आपको सब, ठीक है। दे दे आर कंसल्टेड, इनसे पूछा जाता है कि ऐसे प्रिंसिपल बताओ to be followed in making appointments to civil services and post and in making promotions and transfers. कि बताओ हमें लग रहा है कि हमें कुछ ऑफिसर्स को प्रमोट करना है जो जिनको हम ए जी एम यू टी अपना कैडर देंगे, कुछ को हम डैनेक्स कैडर देंगे, कुछ कैंडिडेट्स को आप जो रख रहे हो रिजर्व लिस्ट में रख रहे हो, कुछ कैंडिडेट्स को आप बोल रहे हो कि सर ये तो जाएंगे कोई अलग कैडर में जाएंगे, या कैसे इंटरमिंगलिंग हो सकती है इनकी, कहाँ कहाँ पे ट्रेनिंग हो सकती है इनकी, जो जो सारी चीज़ें, ठीक है। तो यूपीएससी कंसल्ट की जाती है। Suitability of candidate appointment, promotions and transfer, ये बताएंगे। अब यूपीएससी ने रिकमेंड कर दिया कि साहब ये सात सौ लोग हैं, ठीक है ये ले लो, हमारी तरफ से ये ओके हैं सारे कैंडिडेट्स। अब फिर राज फिर जो फिर जो इंडियन गवर्नमेंट है वो वेटिंग भी करती है कई सारे कैंडिडेट्स, कईयों को पता नहीं होगा कि यूपीएससी का जो रिकमेंडेशन होता है ना वो कोई आपका अधिकार नहीं है।
ऐसा ऐसा बिल्कुल हो सकता है कि यूपीएससी ने रिकमेंड तो किया, पर यूपीएससी ने रिकमेंड करने के बाद जब लिस्ट दे दी आ, अपनी भारत सरकार को, भारत सरकार ने फिर तो थोड़ी तहकीकात कि इस लिस्ट में जो एक नाम दिख रहा है ना, वो नाम थोड़ा अटपटा सा लग रहा है, इस नाम के ऊपर ज़रा थोड़ी तहकीकात करना, ये नाम ठीक है कि नहीं, ये पर्सन ओके है कि नहीं। पता चला वो पर्सन इलीगल गतिविधियों में लिप्त है, गया इनका गया इनका सारा रिकमेंडेशन खत्म, फिर नहीं मिल रही इन्हें पोस्टिंग पोस्टिंग। फिर इसके बाद on all disciplinary matters affecting a person serving under the GOI in a civil capacity, के जो भी कोई भारत सरकार के अंडर जो भी कोई सिविल पोस्ट पे जो अपना काम कर रहा है, जो कोई अफसर है, अगर उनके ऊपर कोई डिसिप्लिनरी एक्शन लेना है, कोई उनके ऊपर अनुशासनहीनता या मतलब जो अनुशासन वाले कोई कदम उठाने पड़ेंगे, तो उनसे पूछा जाएगा भाई यूपीएससी से कि बताओ आप ही के भर्ती थी ये, आप ही का रिकमेंडेशन था ये, क्या करना है, ठीक है। फिर उसके बाद on any claim for the award of a pension in respect of injuries, जब कोई सिविल सर्वेंट अपनी ड्यूटी कर रहा है और ड्यूटी के दौरान ऑन द ड्यूटी उस सिविल सर्वेंट को कोई इंजरी हो जाए, तब उनको क्या पेंशन मिलेगी, कब तक उनको पेंशन मिलेगी, या टोटल सम टोटल कितना दे दिया जाएगा एक बार में, एक मुश्त जो भी है, इनसे पूछा जाएगा। Any other matter refer to it by the president, ये इनसे पूछा जाएगा। इसके अलावा जो पॉइंट यहां था ये वाला कि जब किसी सिविल सर्वेंट को अपनी ड्यूटी करने के दौरान कोई कदम उठाने पड़े, उन कदम उठाने की वजह से उसके ऊपर केस हो गया, लो काम ही कर रहे थे, काम काम करते अच्छे खासे काम करने की वजह से केस हो गया अपने ऊपर। उस केस को लड़ने के लिए जितनी भी जो हमें रीइंबर्समेंट चाहिए, पैसा लगेगा मेरा, मैं एक सिविल सर्वेंट हूं, मैं कलेक्टर हूं, मैंने कलेक्टर के नाते अपने डिस्ट्रिक्ट में ऑर्डर चलवाया कि भाई अतिक्रमण हटवाऊंगा मैं, तो कई सारे लोग नाराज हो जाएंगे, कई सारे लोग बोलेंगे कि ऐसे क्यों कर रहे हो आप, हमारा तो घर यहाँ तक था, हमारी तो आगे तक हमने मेड़ बना ली थी, हमने आगे पार्किंग बना ली थी, हमने आगे गार्डन बना लिया, कुछ ना कुछ कर लिया। फिर मैं कहूँगा नहीं, ये पब्लिक प्रॉपर्टी थी, आपने सड़क को जो है आधी कर दिया, इतनी चौड़ी सड़क थी ये, और आपने घर बना बना के यहाँ तक आपने अपने घर बना दिए, अब जो है सड़क बेचारी इतनी सी रह गई है, ये रही सड़क, लो ये नहीं होनी चाहिए। मैं बोलूँगा नहीं नहीं, मुझे सारी साफ करनी है, ये पूरा मैं साफ करूँगा, मुझे सड़क की जो पूरी विड्थ थी मुझे वो वापस लानी है। लोग नाराज़ हो जाएंगे, लोग कहेंगे हमारा तो पक्का कंस्ट्रक्शन है, हमने तो पूरा एनओसी लिया है, ये सब लिया है, केस करेंगे आपके ऊपर। मैंने कर दो। फिर उसके बाद अब ये केस लड़ने के लिए मुझे कोर्ट में जो जो मेरा खर्चा होगा, वकील का या और दस्तावेजों का, डॉक्यूमेंट्स का, आने जाने का, जो सारा खर्चा होगा, एनी क्लेम फॉर रीइंबर्समेंट, ये कंसल्ट किया जाएगा यूपीएससी से कि सर डीएम साहब को अपनी ड्यूटी निभानी थी, ड्यूटी करनी थी, उस ड्यूटी के दौरान जो उन्हें कदम उठाने पड़े उन कदमों की वजह से केस हो गया उनके ऊपर, अब वो केस लड़ना चाह रहे हैं अपना, अब वो केस लड़े भी तो क्या सरकार मदद कर रही है? सरकार मदद कैसे करेगी? पैसे से करेगी। लो हम दे रहे हैं पैसा, लड़ो केस, अब केस तुम लड़ना है।
ठीक है, लड़वा लिए केस। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने एक बार बोला था कि ऐसा है, ये जो कंसल्टेशन की बात आप जब सुनते हो, कंसल्टेशन का मतलब ये नहीं है कंसल्ट होना ही होना है। अगर भारत सरकार ने कंसल्टेशन नहीं किया UPSC से और कोई एक्शन ले लिया, कोई अपना कोई कदम उठा लिया भारत सरकार ने अपने आप बिना कंसल्टेशन के, that means कि ऐसा नहीं है कि वो कंसल्टेशन खराब के वो जो एक्शन लिया भारत सरकार ने वो गया रद्द, जीरो, नहीं, वो इरेगुलरिटी है, ठीक है, गलत बात है, नहीं होना चाहिए था, कंसल्टेशन करना चाहिए था। पर अगर बिना कंसल्टेशन के भारत सरकार ने कदम उठाया और कदम उठा चुकी है भारत सरकार, that means अब तो वो फाइनल हो गया, अब कोई रेमेडी नहीं है आपके पास इस बात पे कि अरे UPSC से कंसल्ट नहीं किया, देखो देखो देखो, तो नहीं किया नहीं किया, कोई बात नहीं, ठीक है। ये जो सारे प्रावधान है कंसल्टेशन वाले, ये डायरेक्टरी होते हैं, ये मैंडेटरी नहीं होते। डायरेक्टरी मतलब ये खाली गाइडलाइंस हैं, ये खाली बस ये बताया जा रहा है कि इस दिशा में बात करी जा रही है कि हाँ इनसे कंसल्ट कर लो तो अच्छा रहेगा, गाइडलाइंस है ये, डायरेक्शन दिया जा रहा है, डायरेक्ट डायरेक्टरी कि देखो उस तरफ देखते रहो, चलना है नहीं चलना कोई बात नहीं, चल देखते उधर जा रहे हो लेकिन चलते इधर जा रहे हो, तो बस खाली ये वो बात है, मैंडेटरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि करो ही करो। हो सकता है नहीं करें, क्या पता भारत सरकार भाई मजबूरियां हों कि यार अपॉइंटमेंट इनसे करवाएं, इनसे समय लें, बहुत सम, बहुत समय लग जाएगा, जो भी होगा। फिर और काम है, पार्लियामेंट क्या कर सकती है, पार्लियामेंट इनको और जिम्मेदारी दे सकती है, relating to the services of the union can be can be conferred upon the UPSC. अब इसके अलावा parliament can also place the personnel system. Personnel system माने जितने हमारे लोगों का जो ह्यूमन रिसोर्स होता है भारत सरकार के अंदर, भारत सरकार किसी भी सरकार के अंदर, तो पर्सनल मीनिंग पीपल, पीपल जो पीपल सिस्टम है हमारे लोगों का, of any authority, corporate body और public institution within the jurisdiction of UPSC, जिसका मतलब है कि UPSC का जुरिस्डिक्शन बढ़ाया जा सकता है by an act made by the parliament. कि UPSC को बोल दिया जाए भारत सरकार के द्वारा कि ऐसा है <clears throat> कमीशन साहब, मतलब कमीशन तो कमीशन है, साहब तो क्या है, कि कमीशन जी अब हम चाहते हैं कि आप एक काम कीजिए, इंडियन ऑयल का भी जो मैनेजमेंट है उसकी भर्ती आप करवाना। UPSC कहेगी अच्छा ठीक है, पहले लेकिन लिखित में दो, लिखित में कैसे दें, लो एक्ट ही बना दे रहे हैं आपके लिए, एक्ट बना दिया है। अब इंडियन ऑयल का जो एक्ट है, जिस एक्ट के तहत इंडियन ऑयल बनी है ये महारत्न कंपनी, उस एक्ट में अमेंडमेंट आ जाएगा। <clears throat> ऐसा है, इस एक्ट में जो मैनेजमेंट की भर्ती होगी, जो बड़े बड़े जीएम होंगे या एडीजीएम होंगे, ये सारे जो जीएम्स हैं, अब इनका मैं अब इनका जो अपॉइंटमेंट होगा या रिक्रूटमेंट होगा इन लोगों का, ये करवाएगा कौन, UPSC. ठीक है, करवा लेंगे। यहाँ पे एक चीज और करती है UPSC, UPSC अपनी एक रिपोर्ट प्रेजेंट करती है, रिपोर्ट रिपोर्ट देती है। क्या होगा इस रिपोर्ट में, रिपोर्ट ऑन इट्स परफॉर्मेंस। तो साहब हमने कितने एग्जाम कराए, कितना खर्चा आया, कितने इसमें बच्चे बैठे एग्जाम में, कितने रिक्रूटमेंट हुए और कितनी पोस्टिंगें हुई, कितना हमने रिजर्व लिस्ट रखी हुई है, कितनी हमने लोगों को एंट्री अभी नहीं दी है, या हमने कितना कैंडिडेट्स आए और उनको रिजेक्ट किया है। ठीक है, तो पूरी रिपोर्ट देते हैं राष्ट्रपति जी को। राष्ट्रपति जी इस रिपोर्ट को टेबल करते हैं पार्लियामेंट में, दोनों हाउसेज में।
राज्यसभा लोकसभा दोनों जगह ये रिपोर्ट जाती है। इस रिपोर्ट में सब कुछ लिखा होता है, पूरा कच्चा चिट्ठा होता है। और यहाँ पे ये एक मेमोरेंडम भी देते हैं साथ में, जिसमें क्या होता है, यूपीएससी ने अलग से मेंशन करके दिया था कि रिपोर्ट के साथ तो हम रिपोर्ट तो हम दे ही रहे हैं जो हमने काम किया है, हम हमने यूपीएससी ने अपने आप से आपको कुछ एडवाइस दी थी, आपको माने राष्ट्रपति को, सरकार को, सरकार को हमने एडवाइस दी थी और यहाँ पे हमारी एडवाइस को नहीं माना गया है। तो यहाँ पे राष्ट्रपति जी जब इस रिपोर्ट को टेबल करेंगे उसके साथ ही एक मेमोरेंडम भी पेश करेंगे पूरे लोकसभा राज्यसभा में, जिसमें बताया गया होगा कि हमने यूपीएससी की कौन सी एडवाइस क्यों नहीं मानी। ठीक है, तो along with a memorandum explaining the cases where the advice of the commission are not accepted and reasons for the same. कि कौन सी एडवाइस थी जो यूपीएससी ने दी रिटर्न में, लिख के मेल करके दी थी, लेटर लिख के भेजी थी और हमने नहीं मानी, सरकार ने क्यों नहीं मानी बताओ, क्यों नहीं मानी। पार्लियामेंट में एमपीज आपसे पूछेंगे, सरकार से पूछेंगे कि जब यूपीएससी कह रही थी कि एज लिमिट 26 करो, 24 करो, 27 करो, 28 करो, जो भी करो, तो आपने क्यों नहीं किया? क्या सोचा था आपने कि इससे नहीं करेंगे और ज़्यादा करेंगे, कम करेंगे, क्या कर रहे हो? फिर एक चीज़ है, ये पॉइंट इस बुक में नहीं है। अब पॉइंट क्या है कि ये जितने भी नॉन एक्सेप्टेंस वाले जो मैटर हैं, जहां जब यूपीएससी ने अपना कोई एडवाइस दी और उस एडवाइस को नहीं माना गया, तो ये नॉन एक्सेप्टेंस वाले जो ये जितने सारी एडवाइस केसेस थे, जितने भी केस किसी एक वजह से जो यूपीएससी ने कोई एडवाइस दी उस वजह को जब नहीं माना गया, तो ये जो नॉन एक्सेप्टेंस है, नहीं मानने की बात है, ये must be approved by appointments committee of the of the of the हमारी कैबिनेट। के कैबिनेट की याद है एक कमेटी होती है अपॉइंटमेंट्स कमेटी, अपॉइंटमेंट्स कमेटी के चेयरमैन कौन कौन होते हैं और उसमें जो चेयरमैन के अलावा कौन कौन से और मेंबर होते हैं, कैबिनेट कमेटी चैप्टर याद आ गया। अब जो उसमें अपॉइंटमेंट कमेटी है वो पहले लिख के रखे, पहले से रेडी करके रखे आंसर कि भाई जो भाई यूपीएससी ने एडवाइस दी थी हमको, हमने नहीं मानी, क्यों नहीं मानी यही बताएं जरा, बताएं जरा क्यों नहीं मानी। फिर इस फिर इस रिकॉर्ड को यहाँ पेश किया, यहाँ पे पेश किया जा रहा है। यहाँ पे एमपीज जो है सरकार का गला पकड़ेंगे कि बताओ साहब क्यों नहीं किया आपने, क्या वजह हो गई थी, क्या वजह रह गई थी जो आपने नहीं मानी इनकी बात। ठीक है, अब इसके अलावा कुछ ऐसे यूपीएससी के ऊपर बंदिशें अपने आप से लग गई, सरकार ने लगा दी। यूपीएससी से कई बार नहीं पूछा भी जाता है, यूपीएससी से कई बार नहीं बताया जाता है क्या क्या। While making reservations of appointments और post in favour of any backward class, जब किसी पिछड़े वर्ग के लिए आरक्षण लाना हो और लाना हो, यूपीएससी से नहीं पूछा जाएगा, सॉरी ये आपका काम नहीं है, आपका काम है एग्जाम कंडक्ट कराओ, एग्जाम कंडक्ट करा के बाद भाई कराने के बाद सिलेक्शन लो और सिलेक्शन हमको बताओ कौन कौन से बच्चे सेलेक्ट हो रहे हैं, हम देख लेंगे उसमें से कितनी कितनी कैटेगरीज क्या क्या है। ठीक है, while taking into consideration the claims of SCs and STs in making appointments to the services, के शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स जो कोई अगर कुछ क्लेम कर रहे हैं कि सर सर्विस में हमारा रिप्रेजेंटेशन दिखता ही नहीं है, तब ऐसे केस में इनसे ना पूछा जा रहा, फिर अपने आप सरकार डिसीजन लेगी उसके ऊपर। यहां पे with regard to the selection for a temporary और officiating appointment to a post, अगर कुछ समय के लिए अंतरिम मतलब टेम्पररी है, अभी बस कुछ दिनों के लिए है, कुछ अपॉइंटमेंट है, कोई अफसर का अपॉइंटमेंट करना है, कोई मान लो कभी कोई एक्टिंग डीजीपी होते हैं, कोई एक्टिंग आईबी के चीफ होते हैं, एक्टिंग अभी परमानेंट नहीं है वो, तो ऐसे केस में उनसे उनसे नहीं पूछा जाएगा। अगर जो पर्सन अपॉइंट होने हैं वो एक साल तक उस ऑफिस में नहीं आ पा रहे किसी वजह से, अगर वो एक साल से ज़्यादा for a period of more than one year, अगर एक साल से ज़्यादा का समय लग रहा है उन पर्सन को उस ऑफिस पे पहुंचने में, अपॉइंटमेंट हो रखा है, तो उनसे नहीं पूछा जाएगा। ठीक है। It is necessary in the public interest, अगर सरकार को लगता है कि ये जरूरी है जनहित में कि भाई यूपीएससी से मत पूछो, क्योंकि यूपीएससी से पूछोगे तो समय वेस्ट होगा, बस it is necessary in the public interest to make the appointment immediately and reference to UPSC will cause undue delay. Delay हो जाएगा, यूपीएससी कहेगा रुक जाओ, अब लिस्ट तो हाँ बनाई थी, 77 बैच के अफसर थे, एक बार देख लेते हैं जरा कहाँ इनका ट्रैक ट्रैक रिकॉर्ड कैसा है, कितने नंबर आए थे इनके मेंस में, देखें जरा, तो ये सब चेक हो जाएगा, समय लगेगा, क्या फ़ायदा। अब with regard to the appointments to a bulk of group C और group D central service, railway है, अब रेलवे के ग्रुप डी या ग्रुप सी जो एग्जाम्स होते हैं, क्या वो यूपीएससी करा रही है? नहीं। क्या उन एग्जाम्स का अपॉइंट, जब एग्जाम्स का रिक्रूटमेंट जब हो जाता है, उनका सिलेक्शन, उनका ट्रेनिंग क्या इनसे पूछी जाती है? नहीं पूछी जाती है, छोड़ देते हैं। फिर with regard to the appointments to the post of chairman and members of board, commissions, authorities, हमारे सारे tribunals and other similar authorities, अब इनका अपॉइंटमेंट होना है, क्या पूछे इनसे, छोड़ दो, कोई बात नहीं। यहाँ पे appointments to the post of heads of diplomatic mission, consular and other similar Indian mission, जो बाहर इंडिया से बाहर जो इंडिया की एम्बेसीज हैं, जो इंडिया के दूतावास हैं, जो इंडिया की कॉन्सुलेट्स हैं, वहाँ पे जो इनका अपॉइंटमेंट होता है, जो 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 वहाँ पे हमारे एम्बेसडर जाते हैं या हाई कमिश्नर जाते हैं, क्या क्या नाम होते हैं इनके? एम्बेसडर होते हैं, हाई कमिश्नर होते हैं, कॉमन नाम यही है। बाकी मिनिस्टर फ्रेंच वर्ड है, ये लोग यूज करते हैं। Commissioners, consuls general, representatives, agents, इन सब का अपॉइंटमेंट यूपीएससी से नहीं पूछा जाता। यूपीएससी कहती है हाँ sir, rank one, rank two, rank three, rank four, rank five, और इनका ऑर्डर प्रेफरेंस ये है, कैडर एलोकेशन आप करना, डीओपीटी, ठीक है, बाकी अब आप जानो, हमने करके आपको दे दिए, अब आप किसको एडवाइजर बना रहे हो, किसको क्या बना रहे हो, आपके ऊपर है, ठीक है। उधर कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रेसिडेंट को एम्पावर किया है कि आप इनसे कोई चीज एक्सक्लूड भी करा सकते हो, एक्सक्लूड कि क्या यूपीएससी से ना पूछे, कि क्या यूपीएससी का काम नहीं है, ये राष्ट्रपति के पास पावर है संविधान के द्वारा कि यूपीएससी के पास कौन सी चीज इनसे छीन रहे हो आप, ठीक है। In respect to the all India services and central services and post may make regulation specifying the matters in which it shall not be necessary for UPSC to be consulted. नहीं पूछ रहे, नहीं पूछ रहे, हम ही बता रहे हैं ना, हम सरकार हैं, हमने आपको बताया कि हम आपसे कहाँ कहाँ क्या क्या पूछेंगे, ठीक है सर, बात खत्म हो गई यहाँ पे। बट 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 एक चीज़ है।
But such regulation made by the president shall be laid before each house of the parliament for at least 14 days. Parliament can append or repeal them. जो राष्ट्रपति जी ने, मतलब सरकार ने जो ऐसे कुछ रूल बना दिए कि भाई यूपीएससी से हम ये नहीं पूछेंगे, यूपीएससी का ये काम नहीं है, यूपीएससी हमें ये ना बताने लगे, ठीक है, तो ऐसे कोई रेगुलेशन अगर सरकार लाती है, ये रेगुलेशन लाने के बाद वो पार्लियामेंट में टेबल किए जाएंगे दोनों हाउसेज में चौदह चौदह दिनों के लिए। पार्लियामेंट चाहे तो इन रूल्स को अमेंड कर दे या रिपील ही कर दे, खत्म ही कर दिए। ये क्या बकवास रूल है भाई, ये तो यूपीएससी का काम है, तो करना चाहिए उन्हें, क्यों आप मना कर रहे हो काम करने से, ठीक है। तो ये पार्लियामेंट के पास पावर, पार्लियामेंट माने पूरा हमारी संसद। अब इस पावर की वजह से संविधान ने जो पावर दी है, तो सरकार कुछ कुछ ऐसे रेगुलेशंस लेके आई है। क्या क्या? UPSC exemption from consultation regulation 1958 ये लेके आए थे। आजाद हुए सैंतालीस में, अट्ठावन में रेगुलेशन भी आ गई कि भैया यूपीएससी से हम ये नहीं पूछ रहे हैं यार, बहुत समय वेस्ट होगा, इतना समय नहीं है, भर्ती करो जल्दी, अफसर दो बस हमें, बस कुल मिला के ये बात है। ये जो रेगुलेशंस हैं they have been amended from time to time, साफ बात है, अब करना पड़ेगा, हो सकता है कब क्या नहीं पूछें, कब और पूछना चाहिए, ज़्यादा हो सकता है समय लग जाए, तो पूछ ही लें, अच्छी चीज़ है। फिर हम आगे चले, हमने कहा बताओ ये कर कर क्या रहे हैं, तो संविधान ने बोला है कि सब जो यूपीएससी है ये है watch dog of merit system. ये मेरिट जो वर्ड है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरिट वर्ड की कोई अहमियत समझे, कैसे समझाऊं, चलो ऐसे समझो, जब मेरा पहला इंटरव्यू था ना, तो मेरे पहले इंटरव्यू में मुझसे पूछा कि हमको ये बताओ आ, ऐसा क्या समय होगा, ऐसा कौन सा दिन होगा या क्या घड़ी होगी जब दुनिया के सबसे ज़्यादा लोग अवेक हों, मतलब जगे हुए हों। तो मैंने कहा सर इसका आंसर तो ज्योग्राफी से निकलेगा। तो बोले कैसे? मैंने कहा सर <clears throat> मैं स्टडी से वाकिफ़ नहीं हूँ, पर जुलाई में ऐसा एक दिन ज़रूर होता है जहाँ पे जो हमारी ग्लोब होती है, हमारा अर्थ होता है, जुलाई में ऐसा होता है कि वहाँ पे 99% पूरे दिन में जो सूर्य होता है वो लैंडमास पे होता है, और पैसिफिक ओशन जो पीछे का हिस्सा है ना, पैसिफिक ओशन, वहाँ पे रात रहती है। अच्छा, वो बोले ये कैसे पता चलेगा? मैंने कहा सर अर्थ घूमती है तो अर्थ का ऑलमोस्ट आधा हिस्सा पैसिफिक ओशन से ढका हुआ है। अब एक दिन है जुलाई में ऐसा जहाँ पे वो पड़ती है रोशनी खाली पूरे पूरे लैंडमास पे, और पैसिफिक ओशन पे आ, ये ये होता अंधेरा होता है। तो मतलब इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है उस दिन, उस दिन अपने, ठीक है, डे लाइट का। तो बोले कि आपको करेक्टली आपको नॉलेज नहीं है। मैंने कहा सर ओके सॉरी। तो इसका मतलब है कि मैं मेरिट पे उतना स्ट्रांग नहीं आया। अगले साल इंटरव्यू हुआ, फिर से हम गए, फिर से उन्होंने पूछा कि हाँ भाई पिछली बार क्या हुआ था इंटरव्यू में? मैंने कहा सर ऐसा एक क्वेश्चन हुआ था जिसमें मुझे आंसर नहीं आता था। तो बोले इस बार आता है? मैंने कहा हाँ इस बार आता है। जाते ही मैंने क्वेश्चन पहले वही पढ़ा था घर जाके पिछले साल जब इंटरव्यू होके आया था। तो ऐसा होता है, मतलब आपको मेरिट पे आना पड़ेगा भाई। ये यूपीएससी जो है ये वॉच डॉग है, ये देखती रहती है कि कब आप मेरिट पे आने वाले हो।
ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं। क्वेश्चन एक बार पूछा गया था कि ये बताओ गंगा कितनी पॉल्यूटेड है? मैंने कहा सर बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड है। तो बोले कितनी? मैंने कहा एम्पिरिकल एविडेंस दूँ तो जो पार्टिकल 50 पीपीएम होना चाहिए वो पाँच पाँच हज़ार पीपीएम है, पचास हज़ार पीपीएम है। तो ये ऐसे वाले क्वेश्चन होते हैं जहां आपको अपना आंसर देना है, सब्सटैंशिएटिव, क्लेम करो अपने आंसर को एविडेंस के साथ। तो ये होती है मेरिट, ऐसी तय होती है। अब यहाँ पे ही UPSC is concerned with the recruitment to all India services and central services and Group A, Group B and advises the government when consulted on promotions and disciplinary matter. ये काम है इनके कि साहब जब इनसे पूछा जाए बता दिया करो, बाकी अपना काम करते रहो अपने अपने ऑल इंडिया सर्विसेज को और अपने जो जितनी बाकी सेंट्रल सर्विसेज हैं उसमें इनके अपॉइंटमेंट्स के लिए। आप क्या नहीं कर रहे हो, आप ये नहीं बता रहे हो कि सर्विस का क्लासिफिकेशन कैसे हो रहा है, कितनी उनकी basic pay, DA, HRA, allowance, TA, सारी चीज़ें, ये आपकी जान, ये आपकी काम नहीं है, यूपीएससी का काम नहीं है। सर्विस कंडीशंस, कौन से अफसर को कितना बड़ा फ्लैट मिलेगा, कितना बड़ा घर मिलेगा, बंगला मिलेगा, कितनी बड़ी गाड़ी मिलेगी, ये आपका काम नहीं है, ये हमारा काम है, सरकार का काम है। कार्डर मैनेजमेंट के कैसे कार्डर शिफ्ट होते हैं, कैसे कार्डर स्विच होते हैं, कैसे अगर कोई आप फ्यूचर ऑफिसर बने, आप गए लबासना, लबासना में आपने अपना पार्टनर चुन लिया, वहाँ पे आपने देखा कि अरे कितनी स्मार्ट है, तो आपने कहा कि हेलो मैम बात करते हैं, कॉफ़ी पी आपने। अब वहाँ पे जाके आपकी दोस्ती हो गई, आपने कहा कि इस दोस्ती को और आगे लेके चलते हैं। तो जब आप शादी कर रहे हो पता चला आपका कैडर अलग अलग है, क्या फिर आपके कैडर सेम हो सकते हैं? हाँ सर हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, पर पहले वहाँ तक पहुँचो तो सही। खैर ठीक है, तो कार्डर मैनेजमेंट, फिर ये सरकार का काम आ जाएगा, फिर यूपीएससी की जिम्मेदारी खत्म हो गई। अब ट्रेनिंग उनकी कौन करा रहा है, तो ये वाला जो मैटर है ना ट्रेनिंग का, कार्डर मैनेजमेंट, सर्विस पे, ये सारा देखता है DOPT. DOPT ministry of personnel administration, public grievance, pension, इन सब की एक मिनिस्ट्री अपनी, ठीक है। इस मिनिस्ट्री का एक डिपार्टमेंट ये है, बाकी दो डिपार्टमेंट्स और हैं। एक डिपार्टमेंट देखता है सारे प्रशासनिक रिफॉर्म्स के बारे में, एक डिपार्टमेंट देखता है पेंशन के बारे में। बताना मुझे कितने डिपार्टमेंट है इसके, ठीक है, वैसे दो ही हैं और दोनों का नाम बता देना करेक्टली। अब यूपीएससी के ऊपर कुछ कुछ प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ऐसे आ रही है कि यूपीएससी पहली बात तो एक एडवाइजरी बॉडी बनकर रह गई है। यूपीएससी एक एडवाइजरी नेचर की अपनी रिकमेंडेशन देती है, ये कोई अपनी वैसी एविडेंस, ये वैसी एडवाइस देती है जो है नहीं, जो बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट की तरह बाइंडिंग हो एकदम, दे दी तो दे दी, अब तो अब तो माननी पड़ेगी सरकार को, क्योंकि सरकार ही तो है जो बता रही है कि आप हमें क्या बता सकते हो। मतलब क्या है, government can also make rules which regulate the scope of the advisory function of the UPSC. लो क्या एडवाइस देंगे वो भी यही बताएंगे, और ये एडवाइस माने ना माने इनके ऊपर है। बस एक सेफगार्ड यहाँ पे ये है कि अगर ये एडवाइस नहीं मानते हैं, सरकार अगर एडवाइस नहीं मानती है इनकी, तब पार्लियामेंट इनसे पूछेगी भाई क्यों नहीं मानी थी। Answer answerability of the government to the parliament for departing from the recommendation of UPSC, कि क्या वजह थी जो आपने यूपीएससी की रिकमेंडेशन आपने नहीं मानी। पार्लियामेंट को आंसर करो, पार्लियामेंट को बताओ। पार्लियामेंट तो वहां सब कुछ है।
लोकसभा में तो आपको सरकार को बिल्कुल जवाब देना पड़ेगा, रिटर्न, लिखित में, ओरली, जैसे भी जवाब देना पड़ेगा। वहां एमपीज आपसे पूछेंगे, क्योंकि भाई you are responsible to the lower house, साफ बात है, नो नो ऑप्शन। फिर इसके बाद हमने देखा कि ये तो एक और चीज शुरू हुई थी, सीवीसी। 1964 में एक नई चीज आ गई, सेंट्रल विजिलेंस सिस्टम। विजिलेंस, भाई विजिलेंस समझ में आ रहा है, जहां पे मतलब सतर्कता, तो सतर्क हैं। अब सीवीसी जो आयोग है ये 1964 में तो आया, आया जब आया था ठीक है, तो अब संविधान में तो नहीं है, तो ये बना है एक एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन से, एक सरकारी ऑर्डर से, गवर्नमेंट ऑर्डर से। संविधान में मेंशन नहीं है, संविधान में सीवीसी का कोई उल्लेख नहीं है, ये बना एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन से। बाद में इसको एक्ट मिला अपना अक्टूबर 2003 में, बहुत बाद में जाके सीवीसी को। अब सीवीसी और यूपीएससी में कुछ कुछ तनातनी सी हो जाती है, इसकी वजह से ही यूपीएससी का थोड़ा बहुत जो रोल है वो अफेक्ट हुआ है, क्योंकि दोनों ही बॉडी जो हैं, दोनों ही जो अपने संस्थान हैं, they are consulted by the government while taking disciplinary action against a civil servant. जब एक सिविल सर्वेंट के खिलाफ एक्शन लेना होता है, अभी हाल में एक ias सस्पेंड हुए हैं, अभी हाल में <clears throat> सॉरी <clears throat> अभी हाल में एक स्टेट के डीजीपी सस्पेंड हुए हैं, जो इलेक्शन कमीशन ने सस्पेंड कर दिए। खैर ठीक है, तो जब ऐसे में जब सरकार, जैसे अगर मान लो किसी और केस में अगर सरकार अगर एक्शन लेती है किसी सिविल सर्वेंट के ऊपर, तब वो सीवीसी से पूछे, यूपीएससी से पूछे, क्या करे, कहाँ जाए। तब ऐसे में प्रॉब्लम आती है जब two bodies tender conflicting advice, जब दोनों बॉडी कह रही है नहीं नहीं, एक एक कह रही है अरे यार ठीक है हमने भर्ती किया हमें पता है, सीवीसी कह रहा है अरे भर्ती तो किया ठीक है लेकिन काम तो देखो, तब इसके बाद यूपीएससी कहेगी काम किए हैं उसने, ऐसे ऐसे मत सोचो। तब दोनों मान लेते हैं ये, ये सब हाइपोथेटिकल है, दोनों एडवाइस दोनों की अलग अलग है। तब ऐसे में यूपीएससी जो कि एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, they have an extra edge over the CVC, क्योंकि ये एक संवैधानिक बॉडी है और ये एक एक्ट के द्वारा बनाई गई बॉडी है, स्टैट्यूटरी बॉडी है। ठीक, ये हुआ है। सो, बस ये इनकी लिमिटेशन है, यहाँ पे आके ये अटक जाते हैं, इस वजह से हमारा चैप्टर भी यहाँ खत्म हो जा रहा है। इस चैप्टर के बाद कोई क्वेश्चन भी मुझे नहीं दिखे तो इस चैप्टर को हम यहाँ खत्म करते हैं। इसके बाद हम चलेंगे अपने नेक्स्ट चैप्टर में, जिसका नाम है एसपीएससी, कईयों का plan B. So plan B पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। Till then you stay safe, keep studying, good luck.